नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News एक बफर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस शैनल में आज की एक और बड़ी खबर लेकर आए हम सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने वाली एक ऐसी नेता को लेकर चुकी बिजेपी की एक ताकत है बिजेपी की एक ऐसी नेता जो पिते काफी समय से अपने पत को छोड़ने को लेकर चर्चा में हैं जिन्हें केंदर में चगह न मिलने पर तमाम विबाद हुए सोशल मीडिया पर तमाम इससे जुड़ी खबर आई कयास ये लगाए गए कि इस बार म एक रोट्शो के वक्त, एक रैली के वक्त, चन सभा के वक्त मेरिका गांधी का वोट को लेकर बात करना जब पसंद नहीं आया जिससे लेकर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने पहले ही सभी प्रत्याशियों को अगाह किया था लेकिन मेरिका गांधी से जो भूल हुई उ जनता को अब इसी बात का इंतजार है जानने का गिसबार लोग सभा चुनाव में बड़ी जीत हांसिल कर सुल्तानपोर में एक बाफिर जनता का दिल जीतने वाली लोग सभा चुनावी उमिद्वार भारतिये जनता पार्टी की तरफ से गांधी परिवार की खिलाफ सब पत मिलेगा जिने केंद्र में इस बार शामिल नहीं किया गया केंद्र में थोखी कि चोड़ खाने वाली मेंका गांधी को स्तिफ्वे को लेकर भी तामाम तरह के सवालों का सामना कहीं ना कहीं जोरेक्ली करना पड़ रहा है मेंका गांधी जो पहले केंद्र में मानव क लियान और महिला विकास मंत्री थी उन्होंने अब अपने इस पद को धो छोड़ दिया है क्योंकि इस पद पर अब स्मृति एरानी हैं केंद्री ए मंत्री स्मृति एरानी जो कि अमीठी से भारी बहुमत हासल कर राहूल गांधी को हराने वाली ऐस्ती नेता बन चुकी है जिन्होंने बीते बार बीते लोग सब चुना में साल 2014 में आहार के बावजुद काम करना ना छोड़ा और उसका नतीज़ा ये निकला कि उन्हें जीत मिली लेकिन पर मेनका का इस बार पर जीत जाना और तकरीवन आठ बार इस तरह से सांसप बनी रहना और केंदर में जिनका 5 साल तक कार्य प्रभाव काफी खुबस्रत रहा है इसके बारे में अगर बात किया जाए तो मेनका गांधी का स्तिफे कोagitना बात करना अब तक सांदे नहीं नए संकल्प के लिए एक नए जिम्यदारी के लिए जैसे लेकर वो तयार है चीहा सुल्तानपूर में वो काम करती नजर आई है हाल ही में उन्होंने सुल्तानपूर लोगसभा शेत्र को लेकर दोरे पर जाने पर इसकी जानकारी दी ट्वीटर पर इस पोश्ट के साथ उन्होंने लिखा सुल्तानपूर लोगसभा शेत्र के दोरे के दूसरे दिन जीले के ढीएम एवं अन्य अधिकारियों के साथ बैठा कर विकास कारियों की समिक्षा की है जनता की समस्याओं के जल्द से जल्द समधान के लिए जरूरी दिशा नर्देश किये हैं जिहां कि वही मेनिका गांधी है जो की रिष्टे में राहुल गांधी की चाची है रिष्टे में सोन्या गांधी की दिप्रानी है लेकिन विपक्स पार्टी कॉंग्रस पार्टी के हमेशा विबक्ष में ही खड़ी रही है मेनका गांधी जिन्होंने जीत के बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को बधाईयां दी थी ये बात अलगे कि केंद्र में इस बार उन्हें जगह नहीं मिली जिसे लेकर तमाम सवाल भी खड़े हुए लेकिन इस बार केंद्र में नए पुराने चेहरे देखनी को मिले केंदर में नाम सामने आये जितने भी कैबिनेट मंत्रियों का उनमें कई ऐसे चेहरे भी हैं जो की दिगश नेताओं में हैं जसमें सबसे यूवा नेता है, यूवा मंत्री है स्मिति इरानी जिन्हें मेनका गांधी की जगह पर इस बार कारेभार सभालने के लिए बाल कल्यान और महीला दिकास मंत्री की तौर पर चुना गया है, स्पियन नाइन न्यूज रूम से त्रिप्ति की रिपोर्ट